नेक्स्ट क्वेश्चन 2010 का सवाल है। क्वेश्चन से the electric field of an electromagnetic wave in free space is given by E is equal to 10 cos of 10 to the power 7t plus kx uh, j cap uh, volt per meter, where t x uh, where t and x are in second and meter respectively. It can be inferred at, जो चार ऑप्शन है उनमें से बताना है कौन कौन से सही हैं। पहला है वेवलेंथ लैम्डा is, अपने को वैल्यू दे रखी है, वैल्यू चेक करनी पड़ेगी। दूसरा है वेव नंबर, वो भी चेक करना पड़ेगा। आ, तीसरा है कि वेव एम्पलीट्यूड is 10। Now ये बात सही है, आपका वेव का एम्पलीट्यूड जो है वो 10 वोल्ट पर मीटर है, तो आपका ऑप्शन नंबर 3 सही हो गया। ऑप्शन नंबर 4 कहता है wave is propagating along x direction. Now ये ऑप्शन आपका गलत है because आपकी वेव इक्वेशन देखिए हम कह सकते हैं कि जे डायरेक्शन में जा रही है। नाउ uh, उसके बाद बाकी चेक कर लेते हैं, तो हमारा uh, 3 सही है, चौथा गलत है। uh, 3 सही है, इसका मतलब आपका ऑप्शन नंबर बी तो कतई सही नहीं होएगा और आपका ए भी सही नहीं होगा, तो बी और सी में से कोई एक राइट आंसर आपका होना चाहिए। पर अब इसको चेक करते हैं। तो अपने को इक्वेशन दी है कि E is equal to 10 cos of कितना दिया है, 10 to the power 70 plus k x j cap, ये आपकी इक्वेशन दे रखी है। अब हमें यहाँ पे वेवलेंथ और uh, आपका वेव नंबर है उन दोनों के ऊपर कमेंट करना है, ठीक है। सो, ये बात अपने को पता है क्योंकि वैक्यूम में जा रही है तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं आपका c will be equal to omega divided by k होएगा। सो विच इम्प्लाइज आपका k will be equal to omega by c। Omega जो है उसकी वैल्यू आपकी 10 टू द पावर 7 है और डिवाइडेड बाय c यानी कि 3 into ten to the power eight हो जाएगा। सो ये बचा one by three, one by thirty, ये आपकी वैल्यू बचेगी, है ना, वन बाय थर्टी। ऑलराइट, इसको अगर हम टेन टू द पावर की टर्म में लिखेंगे तो इसको ये लिख सकते हैं आप, ये uh, आपका हो जाएगा, इसको लिखो one by three multiplied by ten to the power minus one, यानी कि हो गया आपका zero point three three multiplied by ten to the power minus two. ये आपकी, नहीं एक काम करते हैं, इसको ऐसे लिख लेते हैं, three point three multiplied by ten to the power minus two, ये आपका के हो गया। नाउ इस केस में अगर ये आपका के है तो ऑप्शन नंबर 2 जो है आपका वो भी गलत हो गया because इसकी वैल्यू वहाँ पे 0.33 दे रखी है। आ, ये वैल्यू आपकी जो आ रही है ये है आपकी zero point zero three three. So ये आपका ऑप्शन नंबर 2 भी यहाँ पे सही नहीं रहा है। अब यहाँ पे एक बार ऑप्शन नंबर 1 को चेक कर लेते हैं। अपने को पता है के जो है उसको आप लिखते हैं 2 pi by lambda, which implies lambda will be equal to 2 pi by k. तो इसकी जो वैल्यू लिखेंगे ये आ जाएगा आपका 2 पाई मल्टीप्लाइड बाय के। के की वैल्यू ये लिखने की बजाय हम ये लिख देते हैं, ये आपका 30 हो जाएगा, ठीक है। सो ये वन बाय थर्टी था तो इसको हमने यहाँ पे वन बाय थर्टी लिख के ऊपर ले गए, तो आपकी लैम्डा की वैल्यू हो गई आपकी 60 पाई, ठीक है। इसमें जब हम पाई की वैल्यू मल्टीप्लाई करेंगे, पाई आपका आता है 3.144, तो ये हो गया आपका 60 मल्टीप्लाइड बाय 3.144, ठीक है। सो इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो इसकी जो वैल्यू आ जाती है वो आ जाएगी 188 समथिंग कुछ वैल्यू आ जाएगी, 188.4 मीटर, ये आपकी लैम्डा हो जाएगी। So based on this option number A जो है वो भी आपका सही हो गया। नाउ हमें यहाँ पे बताना है which of the following pair of statement is correct. हमने यहाँ नोटिस किया कि आपका ऑप्शन नंबर थ्री सही है और वन सही है। बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि आपका D would be the correct choice.